Hello students, welcome back to my YouTube channel PROF.SHUBHAM TIWARI, जहां पे चल रही है हमारी BCom class and BMS class वाले बच्चों की derivatives and application of derivatives के बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट और पहुंचे हैं लेक्चर नंबर 27 पे बात करने वाले हैं। आज का जो टॉपिक है elasticityofdemand, जो टॉपिक हमारा चल रहा है उसमें FYBCom 2016 distance वाला क्वेश्चन, और I hope हर एक बच्चे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स मिल रहे होंगे जो बच्चे रेगुलर हमारे साथ कनेक्ट हो गए हैं और अभी से अपनी प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दिए हैं। क्वेश्चन जरा देखो, the demand function is d equal to 1000 minus 2p square where d equal to demand and p equal to price। हमेशा अपने को डिमांड फंक्शन दिया होगा और क्वेश्चन क्लियर मेंशन कर रहा है find the elasticity of demand. हमें चाहिए भैया elasticity of demand at p equal to 10। जब p की वैल्यू दिया है 10, कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये जो क्वेश्चन है 16 डिस्टेंस वाले बच्चों का है। क्वेश्चन में क्या गिवन है लिख दो जरा सा। क्वेश्चन बता रहा है हमें डिमांड फंक्शन। क्वेश्चन क्या बता रहा है भाई, डिमांड फंक्शन बता रहा है। क्या बता रहा है, डिमांड फंक्शन, और जिसमें d equal to, d equal to 1000 minus two P का स्क्वायर। किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सीधा कि भाई elasticityofdemand का फॉर्मूला अब तक हर एक बच्चे को याद हो जाना चाहिए और टाइप 1 बेस्ट होगा। elasticityofdemand का फॉर्मूला क्या सिखाया गया है, फॉर्मूला है सर माइनस पी अपॉन में डी मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई आप डेरिवेट करो, डेरिवेट करो किसको, डी को। यही कॉन्सेप्ट है। Minus P upon D derivate करना है किसको, पी को। पी इसलिए लिखा जाता है, वेरिएबल हमेशा पी ही आएगा। तो डी को डेरिवेट करो तो इसको डेरिवेट आप अलग कर दो, यहाँ पे मैं डेरिवेट कर देता हूँ। देखो इधर डेरिवेट आपको यहाँ पे कर देना है और जो डेरिवेट करने के बाद आएगा ना, यहाँ पे सीधा वैल्यू पुट कर देना, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। तो चलिए डेरिवेट करना स्टार्ट करते हैं कॉन्सेप्ट। क्वेश्चन का काम अब नहीं है, क्वेश्चन आप हटा सकते हो। चलिए डेरिवेट करना स्टार्ट करते हैं। डेरिवेट किसको करना है, डी को। डी की अगर बात करूँ, डी का मतलब क्या समझ में आता है सर, 1000 माइनस टू पी का स्क्वायर, यही तो समझ में आता है। क्लियर है। अब अगला स्टेप जरा ध्यान से इंपॉर्टेंट, डेरिवेट 1000 को करो तो हर एक बच्चे को पता है सर जीरो आता है। किसी भी नंबर को डेरिवेट करोगे हमेशा जीरो आएगा। माइनस माइनस यहाँ पे कितना है, 2 है, लिख दो पहले। पी स्क्वायर को डेरिवेट जब आप करोगे स्क्वायर आगे आके आ जाएगा, और एक कम हो जाएगा, पावर एक कम। टू यहाँ पहले से था, लिख दिया। ध्यान रखना, अब ये कोई बच्चा नहीं बोलेगा सर नंबर को डेरिवेट करेंगे जीरो, बट इसके साथ वेरिएबल भी तो ऐड है। वेरिएबल वाले केस में मैंने बोला नंबर हमेशा लिख दिया करो और स्क्वायर वाले में तो स्क्वायर आगे लिख लिया करो। इसका मतलब है सर जीरो का कुछ काम नहीं, हटा दो। Two into two, two two ज़ा फोर, फोर पी आया। ये क्या आया सर? ये डेरिवेट करने पे आया। ये जो आया है वैल्यू, ये डी को डेरिवेट करने पे आया है। ध्यान से ज़रा समझो, क्लियर है क्या? अब ये जो डेरिवेट करने पे आई वैल्यू ना भाई, ये वैल्यू यहाँ पे लाके पुट कर दो, मतलब इसकी जगह पे, इसकी जगह पे डेरिवेट वाली जगह पे क्या लिख दो, minus four P, minus four P. आपने यही तो काम किया, कोई दिक्कत है क्या? नहीं। अब ये जो कॉन्सेप्ट है माइनस पी अपॉन में डी, डी का क्या मतलब समझ में आता है sir? One thousand minus two P का स्क्वायर, तो डी की जगह पे वैल्यू पुट कर दो, one thousand minus two P का स्क्वायर। कोई दिक्कत किसी बच्चे को नहीं है, बहुत आसान सा कॉन्सेप्ट था। फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, फॉर्मूला अगर याद है, पहला काम है डेरिवेट कर लो। डेरिवेट डी हमेशा दिया होता है, डेरिवेट कर लो। और डेरिवेट करने के लिए टाइप वन बेस्ट होना चाहिए। टाइप वन का मतलब लेक्चर नंबर टू से मेरी क्लास लेक्चर नंबर तक टेन तक का देख लो। अगर ये क्लास हर एक बच्चे को समझी होगी तो मुझे लगता है आपका बेनिफिट्स derivatives आपको समझ में आ जाएगा, पूरा twenty two twenty five marks हो जाएगा। हर एक क्लास में मेंशन करते हुए चल रहा हूँ अभी तक। और देखो इधर डेरिवेट अगर आपने कर लिया तो माइनस पी अपॉन में डी दिया था, वैल्यू पुटअप कर दो। अब देखो आगे तो मल्टीप्लाई का कॉन्सेप्ट है, माइनस इधर दिख रहा है, माइनस इधर दिख रहा है, माइनस माइनस मल्टीप्लाई करने पर क्या होता है, प्लस होता है। मतलब इन शॉर्ट आप बोल सकते हो सर माइनस कैंसिल हो गया, बात वही हो गई। पी का फोर पी से मल्टीप्लाई करो, फोर पी स्क्वायर। देखो मल्टीप्लाई में तो मुझे नहीं लगता किसी बच्चों को डाउट होना चाहिए कुछ। सर पी फोर यहाँ था भाई, यहाँ नंबर नहीं है तो फोर ही आएगा, पी इधर है, पी इधर है तो स्क्वायर बन जाएगा, और नीचे जो नंबर है ये तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ये तो वैसे ही रहेंगे। क्लियर है? I hope हर एक बच्चे का कॉन्सेप्ट क्लियर है। अब देखो इधर लास्ट में आपको पी की वैल्यू हमेशा दिया ही होगा। अब पी क्वेश्चन में अगर मैं बात करूँ कितना दिया था, टेन, तो टेन वैल्यू पुट कर देते हैं। अब ज़रा ध्यान दो इधर फोर था, फोर बीच में कुछ भी नहीं तो मल्टीप्लाई का कॉन्सेप्ट है। पी स्क्वायर, पी का मतलब क्या है, टेन, टेन का स्क्वायर अपॉन में, अपॉन में, अपॉन में क्या है, one thousand minus two P square, two into P square बोले तो क्या होता है, टेन का स्क्वायर। क्लियर है? फोर इंटू टेन का स्क्वायर कितना हो गया, हंड्रेड। भाई टेन का स्क्वायर का मतलब होता है ten into ten, two time hundred हो गया। यहाँ पे क्या है ज़रा ध्यान दो, one thousand minus two into ten का स्क्वायर किया तो हंड्रेड, सेम वही मिलने वाला है ना, क्लियर है ना, सेम वही कॉन्सेप्ट है आपका। अब ज़रा यहाँ बात कर लेते हैं, फोर इंटू हंड्रेड कितना हो जाता है, फोर हंड्रेड अपॉन में One thousand minus two into hundred, two hundred, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए आगे बात करते हैं। फोर हंड्रेड अपॉन में माइनस कर दो eight hundred, zero zero cancel, divide कर दो ज़ीरो पॉइंट फाइव, क्या आया ये, क्या मिला ज़रा ध्यान दो इधर, इलास्टिसिटी ऑफ, ऑफ डिमांड जब कितना था ध्यान रखना टेन था, तो कितना मिला ज़ीरो पॉइंट फाइव। आप कैलसी पे सीधा डिवाइड कर सकते हो, four hundred divide by eight hundred करोगे तो भी आपका आंसर वही आने वाला है ज़ीरो पॉइंट फाइव। देख रहे हो आप लोग कितना आसान टॉपिक है, कितना सिंपल क्वेश्चन है। पहले तो स्क्रीनशॉट जिन बच्चों को लेना आप ले सकते हो, नोट करना है ना आपको, चलिए नोट कर लीजिए। चलिए आई थिंक नोट कर लिया होगा हर एक बच्चे ने, नोट कर लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो। अब आप लोग देख रहे हो कितना सिंपल मीन्स कितना आसान टॉपिक है, किसके ऊपर डिपेंड है सर, इलास्टिसिटीofdemand के इस फॉर्मूले के ऊपर है। और ये फॉर्मूला क्लियर है तो जिन बच्चों का ये टाइप वन बोले तो डेरिवेट करने आता होगा, ये जो डेरिवेट मैंने किया इधर पे, ये वैल्यू ले जाके पुट किया, अगर ये डेरिवेट करने आ गए तो आगे का कॉन्सेप्ट तो ईजी है, तो वैल्यू पुट किया, मल्टीप्लाई किया, कॉन्सेप्ट हो गया। डी की वैल्यू दिया था लास्ट में, सॉरी पी की वैल्यू, और वो पी की वैल्यू क्वेश्चन में पुट करो और अपना फाइनल आंसर फाइंड आउट कर लो। क्लियर है? आई होप हर एक बच्चे का कॉन्सेप्ट यहाँ तक क्लियर होगा। क्लियर है? चलिए तो चलिए मिलेंगे अगली क्लास में, जहाँ पे बात करने वाले हैं नेक्स्ट ईयर के प्रीवियस मीन्स इलास्टिसिटी का कॉन्सेप्ट जितना भी दिया है, जिस ईयर में पूछा है हर एक ईयर का सॉल्व करा के दूंगा, कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि अभी हमारे पास एक इनफ टाइम है और पर डे वन वीडियो की बात हो रही है। वीडियो की लेंथ भी आप लोग देख रहे हो, आपको बोरिंग सा भी ना लगे, आप कभी भी देख सकते हो। और पर डे इतना ध्यान रखना, माइंड में रखना है, जिन जो बच्चे रेगुलर कनेक्ट है और जिनको आउट ऑफ का एक चांस बनाना है, एक एवरेज बनाना है, केटी से बचना है, अभी इनफ टाइम आपके पास है, आराम से पर डे दस से पंद्रह मिनट का टाइम आप निकाल सकते हो और अपना एक अच्छा स्कोर मैथमेटिक्स में कर सकते हो। तो चलिए मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।